तो एक बात इसमें शुरू करने से पहले एक बात रखना चाहूंगा कि अनुभव बिंदू तक पहुंस्ते पहुंस्ते हमको अपने जीने का जो सुरूप है आनुभव के उप्रां ज्यान सवत्व हो जाता है और फिर उसी आचरण को अधिकार पूर्व किना होता है तो अनुभव से पूर अप्यास का स्वरूब अनुभव मूलक अप्यास का अनुकरण ही है तो यह एक बात को हम ज्यान रखेंगे एक बावाजी के साथ में चर्चा कर रहे थे कि क्या ऐसा है कि हमारी जो निरण थक्ताएं हैं वो अनुभव के बाद छट जाएंगी या फिर निरण थक्ताएं चटेंगी उसके बाद अनुभव होगा तो एक बार फिर से रिपीट करूँ अपने क्वेश्चन को मेरा क्वेश्चन ये था उनके साथ में क्या ऐसा है कि हम अनुभव करेंगे तब हमारी निरण थक्ताएं चटेंगी या हमारी निरण थक्ताएं चटेंगी तब हम अनुभव के पात्र बनेंगे तो उन्होंने इस बात को कहा कि कोई अच्छी चीज साफ जगे पर ही रखी जाएगी इसका मतलब निरण थक्ताएं अपनी जो है उनको जब तक हम अभ्यास पूर्वक जो है वो उनको छोड़ते नहीं है तब तक सार्थक्ता का अधिकार स्वयम में बनता नहीं है तो यह जो अध्यान और अभ्यास में क्रमशे जो मानवयता पूर्ण आच्रण का अनुकरण है यह आवश्यक है तो यह उस समय अनुकरण में वो अपने अधिकार पर नहीं रहता है अनुगव के बार में वही चीज अपने अधिकार पर हो जाती तो उसके इस बारे में मानव योखार धर्शन ने अध्याय सत्रा में इस बारे में बात हुई थी कि अपराद के अभाव में आशा का प्रत्यावर्तन, अन्याय के अभाव में विचार का प्रत्यावर्तन, आसक्ती के अभाव में इच्छा का प्रत्यावर्तन, तथा अज्यान के अभा में संकल्प का प्रत्यावर्तन होता है तो यह क्रम है कि पहले आदमी जो है अपराद को छोड़ेगा तब जाके उसका मन जो है विचार के अनुरूप चलने के लिए तैयार होगा अपराद में जो है जब शरी अनुरू दाके अट में ही सारा करेक्राफ है उसके जब आख्याइए के अभधाव में विचार का प्रत्यावतन आसक्ती के अभधाव में इस तरह क्रम बनावां तो इस वाले अध्याय में अध्याय 5 पेज नंबर 30 में पहला सूत्री ही है कि भ्रमानुबूति की जो है भ्रमानुबूति की क्षमता को पाने का अधिकारी कौन है तो कैसे होगा तो इसमें निकार जिस मानव के उत्पादन का अधिकांश भाग अखंड समाज सारवां दिवार में उब्योग सदुब्योग के निमित प्रयूक्त होता है वही श्रेष्ट मानव है तो इस तरह से श्रेष्टता के साथ ही अनुभव की व्योप्यता है वही भ्रमानुबूतिक शंक्ता को पाने का अधिकार है शरीर के द्वारा संपन होने वाले पेज नंबर 31 है पहला सुत्रपन पढ़ रहे हैं शरीर के द्वारा संपन होने वाले उत्पादन, विक्तरण, वियवहार, वियवसाई एवं भोग ही ज्यानात्मा का लक्ष नहीं है ज्यानात्मा आनंद सहज निरंतरता चाहता है यह जागरती पूर्वक सफल होना पाया चाहता है ग्यानात्मा से आशे है मानव को चलाने वाला जीवन, वो केवल शरीर द्वारा होने वाले जो मुंडेल वर्क्स हैं उसी से ही वो संतुष्ट नहीं है उसको वो जीवन में आनंद की निरंतरता चाहता है और यह कैसे सफल होता है जागरती पूर्वक सफल होता है ग्यानात्मा बौधिक समाधान के बिना संतुष्ट नहीं है तो ग्यानात्मा जो है कि वो शरीर के अनुकूलता बन जाए सब तो उससे संतुष्ट नहीं होती है जब तक उसमें बौधिक समाधान आसिल नहीं हो जाता तब तक ग्यानात्मा में संतुष्टी नहीं होती ज्यानात्मा को न्याय पूर्ण व्यवार के बिना शांती नहीं है उसमें संतुष्टी शांती जब तक परिवार में समाधान और समृध्धी प्रमानिक नहीं होती तब तक मानव जीवन को शांती नहीं मिलती नियम पूर्वक व्यवसाय के बिना उत्पादन का विपुली करन समृध्धी के अर्थ में सार्थक नहीं है तो जब तक नियम पूर्वक कौन से नियम पूर्वक प्रागर्दिक नियम सामाजिक नियम बौधिक नियम इनके नियम पूर्वक व्यवसाय के बिना उत्पादन क का जो विपुली करन मत्लदा ज्यादा उत्पादन करना सम्रदी के एठ में सार्थन नहीं हो सकता ह॔र दियाम पूर्वा को वैकरेंगे जिससे उत्पादन का विपुली करन होगा जिससे समर्थी का प्रमान पुगा उत्पादन मात्र का आस्वादन स्थूल शरीर के कोशन संरक्षन एवं समार्ज गती सीमांत वर्दी उपादेई है उत्पादन की सीमा क्या है उत्पादन की सीमा और उसकी उप्योगिता कहा है कहां तक है स्थूल शरीव जो की मानव जीवन के लिए सबसे प्रमुक साधन है यहना स्थूल शरीव के पोशन संरक्षन परिवार के पोशन संरक्षन और उसके द्वारा समाजगती में भागेदारी उसके लिए उसकी उप्योगिता है तो इसमें उत्पादन को कम नहीं कहा गया पर उसके सीमा भी बताए गई तो जो यह भाग जो है बौधिक समाधान है वो उत्पादन की सीमा में नहीं आ रहा है पर वो समाजगती में भागेदारी में आ रहा है परिवार के portion selection में आ रहा है जो की आवशक है फिर उसके बाद यांत्रिक तांत्रिक प्रयोग भी उत्पादन अपेक्षा में नहित है तांत्रिक प्रयोग से आशे यहां पर मतलब कोई तांत्र यानि प्रोसेस बनाना यांत्र से तो आशे तो है इस्पष्ट है कि कोई भी पादन की अपेक्षा में नहित है प्रत्येग आवशक की आस्वादन से जड़ पक्ष की कुष्टी होती है तो कोई भी जैसे हम आस्वादन करते हैं कोजन का पुष्टी दायक वस्त्मों का उससे क्या है जड़ पक्ष की ही कुष्टी होती है मतलब शरीर की ही कुष्टी ह में चैतन्य पक्ष के मन को सुख्या दुख्य भी हो सकता हैं। लगना और पुरा लगना सुक के भास आभास का कारण ही है उसकी निरंतरता के लिए जिग्यासा जीवन में जो सुक का भास आभास होता है वही उसका कारण है कि उसकी निरंतरता कैसे बनी रहेगी तो अब मानवने यह करके देखिया कि अगर हमारे पास में बहुत बहुतिक वस्क्रें हो जाएं तो सुप का भासा भास की निरंतरता हो जाएं या सुप की निरंतरता हो जाएं ऐसा सफल नहीं हुआ साथ ही अर्थ उपेक्षणियं भी नहीं है यह भी एक बात है कि बहुत इकता जो है वो उपेक्षा के योगे भी नहीं है उपेक्षा मतलब पिरसकार के योग में या उपेक्ष को छोड़ देने के यह भी रही है क्योंकि जड़ शरीर के पोशन संरक्षन और समाजगती के निमित उत्पादन आवश्यक है उत्पादन एक आवश्यक वस्तु है मानव के जीवन का आवश्यक आग है और किसके लिए आवश्यकता है शरीर के पोशन संरक्षन और समाजगती के लिए अर्थ के सदूपयोग मे मानव की सब्वयता और आच्रन्ट प्रकड होता है अब इस अर्थ का सदूपयोग जाकोगा तब मानव की सब्वयता और आच्रन्ट का प्रकड होगा जिसकी अख्षुनता ही अग्रिम विकास एवं जागरती सहज परंपरा का उद्धे है तो इसको बनाए रखना ही परंपरा का उद्धेश है एक बार बाबाजी के साथ में चर्चा होती थी कि कि मतलब इस पहर को कहना चाह रहे थे कि दिव्य मानव जो है यह ना वह ऐसा नहीं है कि मतलब वह उसको कोई काम नहीं करना है उसको परिवार में नहीं रहना है और उसको कोई पादन नहीं करना है उन्हें का कि देवे मानव कोई भीक मांग कर नहीं खाएगा तो वो भी अपने स्वाहत विजी से ही जीएगा अपने अपने अपना जो है आर्थिक रूप से अपने परिवार की जिम्मेदारियों को के लिए स्वाहम जिम्मेदार होगा और उसी विजी से वो अपने आचरण को मानवियता पून आचरण को ही व्याद्प चलेगा उस अठ्व में उत्पादन जो है वो है ना दिव्य मानवियता के आचरण में भी एक अभिभाज्य आयाम है न्याय पून सामाजिक व्यभाड ही सुख एवं शांती सहज निरंदरता है धर्म पून विचार ही समाधान है जो संतोष सहज निरंदरता है धर्म विहीन वस्तु या हिकाई नहीं है तो हम यहां पे समझे ही हैं जड़ हो या चैतन है सभी प्रकर्टी जो है वो धर्म के साथ में ही है प्रत्येक इकाई में रूप गुन सभाव और धर्म का अध्यन प्रसित है तो हमने इस बात का स्थान स्थान पर अध्यन किया है कि प्रकर्टी की जो इकाईया है उसकी पूर्ण व्याख्या हो जाती है अगर इन चार आयामों को हम अध्यन कर लेते हैं उसके तो इकाई का रूप है उसका परस्परता में प्रभाव है उसकी उप्योगिता और पूर तो इस तरीके से रूप गुण सभाव और धर्म के रूप में प्रकृति की सबी इकाया हैं और इस प्रकार से जो प्रकृति को एक व्यवस्था के रूप में पहचाना बन पाता है और उसका जब कोई चीज व्यवस्था के रूप में होती है तब ही उसका अध्यान हो सकता है अगर कोई चीज माया है यह यह इन्यूजन है या कोई chaos है जिसके अंदर कोई व्यवस्था नहीं तो उसका अध्यान नहीं हो सकता धमान भूती ही पर्मानंद है यही आनंद की निरंतरता है अनंद सहज निरंतरता है तो पर्मानंद को कहा है आत्मा जो है जो व्यापकता में अनुभव करती है उसको पर्मानंद कहा है और गुद्धी जो आत्मा में अनुभव करता है उसको आनंद कहा है तो आनंद की निरं निरंतरता जो है और पर्मानंद जो है जो की आत्मा में अभव है यह दोनों साथ साथ होने वाली चीज है चैतनी इकाई में गठन परिणाम नहीं है उसका कोई गठन बदलता नहीं है कोईबी पूनता के बाद उसकी निरंतरता है तो यानि कि गठन इकाई में गठन परिणाम नहीं है साथ ही क्रिया और आच्रण में कूनता के अर्थ में परिंपुस में परिमार्जन और गुणात्मक परिवर्तन प्रसित है तो यह वाली बात भी स्पश्ट है कि जीव चेतना से मानव चेतना तक में पुडात्मक परिवर्टन है और फिर उसके बात में उसका परिमार्जन है यानि और उसके अंदर मांजना होता है और उसमें चमकाना होता है आशा, आकांशा, विचार, विवेग और कला, पुशलता, निकूंता तथा पांडित्य के अनुरूप में क्रिया यहां पे जीवन प्रिया से आशे है आस्वादन एवं अनुबूती के अर्थ में प्रत्यक्ष है तो इसमें यह बेसिकली आस्वादन और अनुबूती का जो गिया गया है वो जड़पक्ष के अर्थ में आस्वादन का नाम गया है और जएज्ञान के अर्थ में अनुबूती की जीवन जो है उस्की जो प्रिया יותר przekुश है वह यहा जड़पक्ष केरे में आस्वादन से संभानित है यह तो ग्हान के अनुभ वाल्हेक्र च्श प्रा राप्ते योगी तो प्राप्ते काही आसवादन एवं सानिथ्य आसवादन ने पता ही है पातिक्ताक के साथ में जुड़ाते है और सानिथ्य मतलब पासपास आप्प्राप्त में ही अनुभूती है यह व्यापक ढ्रह्म ज्यान सकते हैं व्यापक भ्रह्म है यह एक स्रेटमेंट है व्यापक में ही जड़ चैतन्य प्रकर्पी अविभाच्य वर्तमान है यह एवं उसकी अनुगूती देश का लादी सीमा से मुक्त है यह अनुभव जो है वो उसमें समय का और स्थान की सीमा से मुक्त है यह समय और स्थान जो है वो शरीर के साथ जीने के साथ में जोड़ता है तो जबकि बुद्धी और आत्मा जो है उसके सतर पर जो देखना है वहाँ पर सर्वदेश और सर्वकाल की स्थिती रहती है तो अनुभव जो है वो सर्वदेश और सर्वकाल उसी तरीके से समझ जो है वो भी सर्वदेश और सर्वकाल से जुड़ा है तो इसलिए जो मूल प्रस्ताव हैं दर्शन के वो सारुभवन सारुकालिक के रूप में सपश्च होते हैं तो देशकाल से मुक्त नियमों की पहचान जो है वही बोध और अनवव में आती है जिस बात का हम ध्यान रखेंगे कि अब इसके साथ में ये भी बात कही जा रही है कि जो ये असीम ग्यान है जो की देश और काल से मुक्त है उसको सीमित शरीर के द्वारा व्यक्त किया जा सकता है ये सबसे बड़ी बात है तो ऐसा नहीं है कि असीम ग्यान आपको हो गया पर उसका प्रमाण नहीं हो सकता क्यो यहा है और जब सीमित श्रीर है तो सीमित श्रीर में जो संगङर नाये हैं वह उस असीम ग्यान में नियंद्रित हो जाती हैं जिससे उस असीम ज्यान का व्यवहारिक प्रमान मिलना शुरू हो जाता है तो अनुभव अपने अपने प्रबाट को है ही उसके साथ में व्यवहार और प्रयोग के स्तर के उपर भी प्रमान का सीमित शरीट के माधियम से मिलना शुरू हो जाता है तो यह एक जो चीज पहले अव्यक्त अनिर् संवेदनाओं के आस्वादन मात्र से भी सुख भासता है विलासिता भी इसी उपादेता की सीमा में सीमित है संवेदना में सुख भासता है विलासिता मतलब भोग आदी करना और तो भोग भी इसी सीमा में है तो विलासिता से सुख की निरंतरता नहीं है, यदि होती तो विलासिता की निरंतरता होती, यही है कि किसी एक सीमा के बाद में जो गोग विलास जो है, वो ऐसे हनी है हो जाता है, उसको आप मैंना लगता है, अब इसको बन करो, तो वो इस तरकार से सुख की निरंतरता जो है वो विलासिता में नहीं है, इस बात को यहां कहा जा रहा है, किसी भी प्रकार का भोग विलासिया आराम, एक अवधी के अनंतर, यानि एक समय के बाद, अप्रिय, अनावश्य, दर्था ऐसहनिय होता है, यह प्रसित है, अहार विहार की शन धंगुटा प्रसित है, यह तो वो एक तरीके से ब्रिटल होता ही ही है, कि हम जब खा लेते हैं, तो फिर उसके बाद और खाती ही रहें, ऐसा हो नहीं सकता ही और हमें कहीं, घुमना है, तो खुमते ही रहे, यह सुहकiously से मिलता ही तो इस प्रकार से आहार विहार की शंभंगुता प्रसिद्ध है मानवियता पून जीवन में आहार विहार आधी में सैयं तथा आवश्यक्ता से अधी गुटपादन और कम उप्यों उप्धों के सिध्धान की सस्थापना और पालन होता है यह बात ठीक ही तो आहार विहार बंद हो जाता है सनी आहार विहार में सैयं हो जाता है और आवश्यक्ता से अधी उत्पादन हो जाता है और कितना उत्पादन है उससे कम उप्वोग हो जाता है तो उत्पादन खूब करना है पर उससे कम उप्योग करना है और जो शेश है उ इसमें से विटेशना से कुटेशना और कुटेशना से लोकेशना श्रेश होने के कारण मानवियता से अधिक स्थिति अधी मानवियता को पाने के लिए जिक्यासा पसित है तो विटेशना जो है वो भवतित वस्तों से संबंद है, पुटेशना जो है वो मानवों से संबंदित है, और जनों, और लोगों के हमारे साथ हो जाए, है ना, चाहिए वो हमारी संतान के रूप में हो, हमारे परिवारों के रूप में हो, हमारे साथ में रहने वाले लोगों के उतने हैं तो पुटेश ..ना है वो जनबल ए और लुकेश्णा ऑपने यश्क mend yağ पहेचान के साथ में यश्क श्रेश्टता का कर्म है याने यह तीनों सामाजिक यथ की uniquely मेरिं श्रेश्टता का ही तो मानवजिद जिन चीजों को पा लेता है उसकी निरम करता हो जाती है और फिर उसे आगे की ओर पड़ता है तो उसी तरीके से विद्धेशना से पुद्धेशना से फिर लोकेशना और फिर लोकेशना से भी अधिक जो है दिव्यमानुगियता की स्थिति तो इस प्रकार से एशना कर रहे हैं कि अध्यान कर्म जो है वह की योगेता का अभ्यास करने तक है सम्मानुगूटी योग्य अरहता को स्वयम में स्थापित होती उसको उसके भुचिएम निएक पर प्रमान anyone मानवकर लेक्राइक बाने से सी केशना त्रैमेसे के लिए उत्पादन के आद्टिकानश को नियोजित करता हैP तो मानवचेतना संपन अपना उत्पादन एशना त्रैमेसे के लिए पल भी है कि वि्त्पेश्ना और पुत्त्पेश्ना तक सीमित जन्मानश thing जो कि उनी के मारत दर्शन में सुरक्षित रहना और पीड़ी से भीड़ी प्रेड़ना राप्त करना चाहते हैं तो मानवियता की जो परंपरा है वो उसी सामाजिक्ता में होगी और जो प्रेड़ना देने के लिए कौन होगा जो लोकेशना को प्रमानित करें उस प्रकार से यह मानवियता की परंपरा बनती है लोकेशना युक्त मानव ने धर्म पून सत्के द्रश्टी धीरता वीरता उदारता एवं धया पून का स्वभाव है यही देव मानव है यह निर्विवाद रूप से अन्य अजागरित मानव इकाईयों के मार्ग दर्शन है उनका प्रबोधन करने की बात कही गई है उनमें समझदारी को स्थापित करने का बात एक प्रकार से देव मानव में दयाकृपा की जो है शुरुवार दिखाई देती है दयाकृपा का प्रमाण दिखाई देता है जिस मानव के उत्पादन का अधिकाईश भाग वित्रण में और निवनज परिवार में उप्योग सरुप्योग के निमित प्रयुक्त होता है वही श्रेष्ट मानव है वही ब्रह्मान उपूतिक शंक्ता को पाने का अधिकारी है वित्रण का तात्पल अखन समाद यवस्ता में नियोजन से है तो यह वारी बात हम पहले इस अधियाय में कर चुके हैं नित्यम याकुब शुखो देम इस प्रकार से अधियाय पांच जो है हम अच्छा आवाज साफ नहीं आ रही है एक बार और ठीक है फिर से आधिक तो अभी मैं कल जो कुछ वोश्यंस र रहा हूं और फिर आज अगर कुछ वेश्चन होंगे तो फोपुली हम उनको भी एड्रेस कर लेंगे तो कर राहूल तायादे जी में को बता नहीं उनका स्पेलिंग में उनको सइखी प्रनाउस कर रहा हूं नहीं राहूल जी का क्वेश्चन था भाया अनुभव से अधिक अनुमान को लिस्तार से बताएं तो इस बारे में यह है कि जब इसको सामाने अर्फ में देखें तो हमें जिस भी बात का एक्सपिरियंस रहता है जो बात हमें पाई ही रहती है जो हमारे अधिकार में रहती है अब इसके बाद में हम जो भी कुछ अनुमान करेंगे उसमें वो अनुभव तो शामिल रहता ही है और उससे अधिक भी होता है उसके अधिक की हमारे साथ में कल्पना जूपती ही है तो उस अर्थ में अनुभव से अधिक अनुभान होता है अब यहाँ पर जो यह ग्यान में अनुभव की बात कर रहे हैं तो उसके बाद में अनुभव के बाद में जो मानव अपनी कल्पना शीर्टा को प्रयोग करेगा, वो की सर्थ में करेगा, उसको जीने में प्रमानिक करने के लिए, तो वो अनुभव से अधिक होगा ही, तो अनुभव जो है वो अपने में एक स्थिर्था के रूप में स्प इसमें आश्य आश्य आपका गठन प्र्मानु या जीवन से है और व्यापक जो है भुझाइप्श रूप में अपने आप में उुर्जा के रूप में है तो जीवन जब व्यापक सत्रा में करता है उसका मतलब जीवन उसमें विल्य नहीं हो जीवन उसमें अनुभव कर लेता है और ये अनुभव होना ही तक का अनुभव है जिसमें बाकी तीनों छेखनाइबी समाईच है मानुभववववव देव मानुभवववव hija और दीव मानुभवенные वसुत्र दिदी का प्रश्ट था विरोध अत्वा निर्विरोध पूर्वक स्वागत एवं आस्वादन को कृपिया स्पष्ट करें तो यह वो एक सूत्र था कि क्रिया और इकाईयों का सानित्य एवं सहवास प्रसित है यह विरोध अत्वा निर विरोध पूरवक स्वागत एवं आसवादन भाव सःत आशा आगांगशा तद्दा इच्छा के रूप में मानव में प्रत्यक्ष है तो इसमें दो ख्रियाएं मानव में होती है स्वागत और आसवादन तो स्वागत जो है वो श्रेश्टता की स्विकृती को स्वागत कह रहे हैं तो मानव में श्रेश्टता की स्विकृती होती है उसको स्वागत कहते हैं और आस्वादन है आशा और रुची सहित ग्रहन्ट लिया तो उसको आस्वादन के अर्थ में यहां पे लिया गया तो इस प्रकार से उसके लिए विरोध होगा या निरविरोध होगा मतलब उसके लिए शिर्ष्टा की स्विकृति और रुची सहित ग्रहन्ट लिया इन डोन इसको हम स्विकारते हैं या स्विकारते हैं उसके प्रति विरोध और निर्विरोध होता ही है जो आए पास में कोई व्यान के अर्थ में हमारे सामने कुछ प्रस्तूती होती यह उसका भी हम यह तो स्वागत करते हैं यह स्वागत नहीं करते हैं वह एक प्रकार से विरोध होता है और स्वागत करना जो है वो उसके बत्थी मिर विरोध कुता है तो फिर उसके बाद राहुल जी का एक और प्रशन था कि भाया भ्रह्म प्रयंत स्वप्रभावी करण कहा है तो जागरित जीवन में क्या है जागरित जीवन और शरीर के वियोग की क्या स्थिपि है कार्थक स्वरूप ہے अध्यान्पूर्वक संसकार से संपन्न हो जाना तो स्वयप्रभाविकरण का हमने दो-tin चीजों कोُ दो-तीन अर्थों में देखा था कि शरीर चोड़ते समयं स्वयप्रभावी करन है दूसरे के दे त्याग के रूप में भी स्ववप्रभावी करण है लेकिन सबसे श्रेष्ट जो स्ववप्रभावी करण का सुरूप देखते हैं वो है अध्यन पूर। यह भी हमको दिखाई देता है जो भी जीवन विद्या से जो परिचित होते हैं इक प्रकार से वो भी एक स्वप्रभावी करण ही है हम सभी अपने हमको कहीं कुछ बात स्वेम को छुई है तभी हम इस बात को आगे अध्यन करना अपने जीवन में लाना वह एक करते हैं हमें तो वह भी एक स्वप्रभावी करण है तो यह है कि ब्रह्म परियंत स्वप्रभावी करण है इसकी जगे पे ऐसा है कि जब तक जागरित नहीं हो जाते तब तक स्वप्रभावी करण क्या है तो जागरित जीवन में क्या है जागरित जीवन में अब वो संसकार बन चुका ह तो अब और उस पे स्वा प्रभावी करन्तिया नहीं है उसका निरंतरता बन गई है जागरित जीवन और शरीर के वियोग की क्या स्थिति है अब उस स्थिति में जो जागरित जीवन है वो जागरित ही बना रहता है तो शरीर के वियोग जो है शरीर जब अब योग का नहीं तो वो शरीर का त्याग होना होता ही है तो यह हमने देखा ही है जैसे बावाजी का भी शरीर को छोड़ना हुआ ही तो इसमें यह भी है कि शरीर जो है उसको नियती के अनुरूप ही करना होता है मतलब ऐसा नहीं है कि अब मेरी जागरती पूरी हो गई तो मैं अपने शरीर को छोड़ देता हूं ऐसा नहीं है तो वो नियती और प्रकृती की जो मरियादा है उसका पालन करना ही होता है और उसके अनुरूप ही शरीर चोड़ने की प्याबी होती तो जागरत जीवन और शर Sunil Co Trina डिव को तब तक बनाए रखते हैं जब तक कि उसकी लगा शरीर की टाकत रहती है और उसके बाद में शरीर को चोड़ना होता ही है और शरीर का कि विसर्जन होता है ये एक सामान ये गटना है उसके बाद सुनील जी का प्रश्ण था ध्रमित मानव में साड़े चार क्रिया ही होती है और बुद्धी चुप रहती है तो बुद्धी को अंकार क्यों कहा है तो ये वारी बात पे हम कल भी थोड़ी बात किये थे कि बुद्धी चुप रहती है पर सुनतों रही है तो इसका मतलब ये है कि बुद्धी जो है जो चित्रन बन रहे हैं उनका द्रश्टा बनी ही रहती है और जो उनको एस्विकार करती है तो उससे एक प्रकार की पीड़ा भी बनी रहती है कि यह वादी स्थियरी, को इस्विकार करती है वह एक एफिकार करना ही शुरूप है और बुद्धी ही हेँका स्वरूप है. में की पहचान जो है वह बुद्धी के द्वारा ही है। तो बुद्धी में ही ज्यान की स्थली है, जानने की चिर स्थली है, रूप में बुद्धी को पहचाना गया है, उस अर्थ में बुद्धी के चुप होते हुए भी बुद्धी को ही आंकार की संग्या दी गई है, और बुद्धी जब अपने से श्रेष्ट आत्मा को पहचान करती है संकल्प के साथ में कारे करने को आमकार नहीं कर अद्ध पिर अनुद शूर्वंशी जी ने एक फूर्श निकार दिवमानव को अनुभव क्या धिनविन होता है तो इसमें इसका उत्तर कई बार आ का है कि अनुभव एक ही होता है और इसमें प्रमानित करने के क्रम में श्रेश्टता होती है तो अनुभव में कोई वेरियेशन नहीं है तो अध्यान अभ्यास पूर्वक मानवचेतना देवचेतना और दिव्यचेतना इन तीनों का ग्यान अर्जित होता है और उसके अनुभ होने के बाद में मानव का प्रमान पहरे फिर देव मानव का फिर दिवय मानव का प्रमान प्रमान जो है वो अनुबा मूलक विदी सही होता है तो यह क्वेश्चन्स कल आए थे मैं आज वाली लिस्ट को भी एक बार देख लेता हूँ शुरू से देखेंगे उमेद भीया ने कहा है क्या दर्शन को मूलत है विद्या के समानांतर रख सकते हैं क्या मुझे समझ नहीं आए इसका मतलब क्या है कि विद्या के समानांतर क्या आप ऐसा कह रहे हैं कि जीवन विद्या के समानांतर नहीं मुझे स्वश्ट नहीं हुआ प्रश्ण भी या आपसे जब अलग बात होगी तो मुझे अलग से लिख सकते हैं इस बारे में शामवीर सिंग यार ने लिखा है भया यदि तीव रिच्छा शरीर संबेदना के अर्थ में है तो वह समवेग नहीं है शरीर संबेदना से संबद्ध तीवरता है तो वह परिणाम आवेश फ्रासगती ही होना है अईसे समझा जाए तो भया तीव रिच्छा जो है वह केवल शरीर संबेदना के अर्थ में नहीं है वह भी चीज को प्रमानित करना है उसके लिए जीने में जो लाना है उसके लिए तीव रिच्छा है तो तीव रिच्छा जो है उस तरीके से क्रिया के अर्थ में जो जिस इच्छा को क्रियानवित करना है तो सभी जो ज्यान जो है वो शरीर के द्वारा ही प्रकाशित होगा और उसके लिए तीव रिच्छा का हुना आवश्यक है त तो तीवरिच्छा का परिणाम हमेशा आवेश और रास होगा ऐसा नहीं है तो ज्ञान के प्रमानित करने और ज्ञानार्जन करने के लिए भी तीवरिच्छा होगी और उस तीवरिच्छा को आवेश नहीं कहा जा सकता ऐसा भी हो सकता है कि भ्रमित रहते तक जिन चीजों के के रेतिये वरिच्छा होती है वो आविश्कारक हो सकते हैं ललित शर्मा जी ने पुछा पक्ष का मतलब क्या होता है जैसे पक्ष नॉर्मली किसी विचार से जुड़ जाते हैं या किसी व्यक्तित्व से जुड़ जाते हैं जैसे अभी भी पक्ष और विच्पष होता ही है तो उस तरीके से वहां पर बात की है कि मानव जो अनुभव के लिए कोई पक्ष और विच्पष का कोई बात नहीं होती है उस अर्थ में बात की गई थी सार्थक अभ्यास के साथ निरर्थकता का छुटना सुन रहां भीया यह बात बहुत जरूरी है अर्थाथ संसकार पूर्वक संसकार पूर्वक संसकार पूर्वक कहें बिल्कुल ऐसा ही है कि संसकार पूर्वक ही संसकार की पूनता है या आस्वादन केवल भौतिक अर्थ में ही नहीं जागरती उपरान मूल्यों को भी आस्वादन भी कहा जाता है अहां ऐसा बात ठीक है कि आस्वादन जो है वो केवल भौतिक अर्थ में नहीं है लेकिन यहां पर जब आस्वादन और अनुभूती शब्दों को साथ-साथ में उपयोग किया गया है तब यहां पर जड़ पक्ष के आस्वादन और ज्यान में अनुभू उस अर्थ में आशा का प्रेयोग किया गया है वो स्ट्रिक्टली अगर हम इसको लेटरल सेंस के अंदर यूज करेंगे तो हम इसमें दिक्कत आदी है लेकिन अगर हम इसको उसके कॉंटेक्स के साथ में समझेंगे तो दिक्कत नहीं होती है इसकी बाबाजी के साथ में जब हम चर्चा कर को वो clear करेगा क्योंकि कोई भी चीज को समझने के लिए जो बहुत सारे context को साथ में references को देना होता है वो एक आदमी ही कर सकता है वो कोई किताब या कोई machine उसको नहीं कर सकती है या तो क्या व्यक्ति हर तरह के ग्यान का स्वागत करेगा नहीं ऐसा बात तो नहीं कह रहे हैं हम यहां पर स्वागत जो है मतलब जिस अर्थ में यहां पर यूज किया गया है वो जागरती के अर्थ में ग्यान का स्वागत किया है तो स्वागत जो है वो समझने के अर्थ में होता है आसवाधन जो है यहां पर भृतिक्ता के अर्थ में बात किया गया था और उसके विरोध और निर्विरोध का स्वरूण बना रहता है तो मानव जो है वो ग्यान का स्वागत करने के रूप में रहता ही है चाहे वो भूतिकता से संब्धित ग्यान हो या फिर वियभारिक ग्यान हो आगे है आगंतु गुन की कल्पना है, आगंतु गुन का ताथ पर मानुवित्टर प्रकृति के अनुसार जीने की कल्पना करना है तो आशा विचार इच्छा क्या केवल मानुवित्तर के साथ जीने की कल्पना के ही निमित है नहीं ऐसा नहीं है तो आशा विचार इच्छा जो है वो केवल मानुवित्तर के साथ जीने के लिए ही निमित नहीं है आशा विचार इच्छा का एक सार्थक सुरूप भी है जो की अनुभव मूलक जीना है और अनुभव के लिए उसको नियोजित करना है तो जब भी मूलक जीना है तो आशा विचार इच्छा जो है और उसके लिए भी अभ्यास करती है और फिर उसके पाद अनुभव मूलक विदी से तो मानुभव मानुभव दिव मानुभव का अभ्यास रहता ही है इसके बाद शामवीर भिया ने रिखा है अध्याय चार में प्रवेश पूर्वक पारदर्शता क्या है तो यह है कि अनुभव मूलक विदी से जो आदमी जीता है उसका ध्यान बना रहता है तो उसमें एक प्रकार की ट्रांस्पेरंसी रहती है कि चीज को वो बहुत पहनी लश्टी से देख पाता है तो एक बरवावदी के साथ में ऐसी बात हो रही थी तो उन्होंने का था कि जब भी कोई चीज हम देखते हैं तो उसको तीन आयामों में देखते हैं तो कैसा वो दिखता है क्या वो करता है और वो उसका मूल सुरुप क्या है तो वो यह जो तीसरा जो है जो मूल सुरुप क्या है उसको उन्होंने नाम दिया सूक्ष्म संवेधना तो वोना कि ये अधिकार जो है वो अनुवा मूलग पूरवक आ जाता है तो उस तरीके से एक पेनिक्रेशन या प्रवेश पूरवक देखने का अधिकार बन जाता है तो उसका फिर उन्होंने बात करते हैं इस तरीके से जागरित मानव के साथ छुपना बड़ा मुश्किल है मतलब उसके सामने जब आप बात कर रहें तो आपके प्रयोजन आपकी मूलत है आप चाहते क्या हो इसको वो देख पाता है आपकी पात्रता का आपकी उसका मुल्या कट होता है या व्यक्ति अपने प्रभोधन को करता है तो वह बात सीधे सीधे स्विकार होती है क्योंकि हमारी पात्रता को जस्ट बिल्कुल प्रिसाइज भी वह व्यक्ति पहचानता है और उसके अनुसार अपनी बात को रखता है तो एक प्रकार से बात कम्यूनिकेट होत जो मुझे समझ में आया है कि जैसा उनोंने देखा उस बावाजी ने जिस परंपरा में पैदा हुए उसमें प्रकार का एक देखने का स्वरुप था उससे उनकी कामना बनी की कैसा होना चाहिए और उस कामना के आधार पे इच्छा बनी फिर वह इच्छा जो है वह तीव रि ती मतलब ग्यान का प्रकट होना और फिर उसके बाद में उसको जीने में ग्यान विवेख़ी ग्यान का प्रकाशन होना ये वो सूत्र में दिख बताया गया फिर आगे है शरीर को एवं शारीडी क्रियाओं को निरंतर अलग कैसे देखा जाए इसके अभ्यास हो जाना करने के टिप्स दीजिए क्योंकि बेसिकरी में मैं और शरीर दोनों अलग-अलग हैं तो देहा अभ्यास से कैसे छुटें तो देहा अभ्यास को तो छोड़ना नहीं है भिया तो यह है कि शरीर मूलक जो क्रियाएं है उससे अधिक की अभ्यास जो है वो जोडने की आवशक्ता है उसमें सबसे प्रारंभिक अभ्यास जो है जो मुझको समझ में आता है वो है व्यभार में तो व्यभार में जो हम अभ्यास करते हैं उसमें जीवाद की पहली झलक अपने को मिलती है तो वहां पर ही एक्चुली जो संबंदों में जो भाग है चाहे वो सेवा से जुड़ा हो या कृतग्यता से जुड़ा हो उन जगाओं पर अपने जीवन की विशालता जो है वो सबसे पहले सपष्ट होती है और फिर उसके बाद में जो यह हम शासरध्यन कर रहे हैं वो भी एक्चुली उससे जो हमारी मानसिक्ता में एक विशालता का सुलूप आता है यह भौतिक्ता से कहीं ज़्यादा है वो भी एक जीवन की विशालता को हमको एहसास करा जाता है तो यह शरीड जीवन की विशालता को हमें अख्यास करने की यही जगाएं है तो करम अभ्यास जो है वो तो एक आवश्यक ही है उसको तो आवश्यक्ता के अर्थमे ही है व्यवार अभ्यास और विचार अभ्यास है इन दोनों से हमें जीवन की विशालता जादा पता लगती है मुखेता है इसमें जादा विवहार अभ्यास और विचार अभ्यास जीवन की विशालता जादा पता लगती है और उसमें हम स्थिर हो पाते हैं जैसे जैसे हमारा विचार उसमें स्थिर होता है तो जीवन जो है वो प्रात्मिक होता जाता है और शहीर उसके साधन के रूप में स्विकार होता है ऐसा मुझको लगता है तो मेरे ख्याल से लगबग सभी प्रश्न हो गए हैं इसमें तो सभी को बहुत धन्यवाद है ना कल जो है वो श्रीना महिया प्रबोधित करेंगे आगे के अध्याय 6, 7 और 8 जो है वो कल पर तो